दोस्तों, आज शुरू करने जा रहा हूँ नई सीरीज। Kenneth Anderson की बुक है nine man eaters and one rogue. उसकी जो पहली कहानी है मैन ईटर की, उसका नाम है the man eater of Jowlagiri. ये कहानी 20 पेज की कहानी है और मैं दो पार्ट में इसको कंप्लीट करूंगा, 10-10 पेज एक बार में। और ये कहानी कल रात को मैंने पूरी पढ़ी और मतलब थ्रिलिंग एक्सपीरियंस। अगर आप इस कहानी को बीच में छोड़ के जाने वाले हो तो मेरी सलाह है कि आप पूरा देखना। एक इसमें घटना होती है, बिल्कुल रोंगटे खड़े हो जाते हैं। कभी किसी वाइल्ड लाइफ कहानी को पढ़ने में मुझे ऐसा फील नहीं हुआ जो इसको पढ़ने में हुआ था, आपको भी ऐसा ही फील होगा। और जब तक वो घटनाक्रम आ नहीं जाएगा, चाहे 10 पेज की जगह 12, मुझे याद नहीं कितने पेज के बाद वो आया था, तब तक मैं इस एपिसोड को कंप्लीट नहीं करूंगा। मतलब इसी एपिसोड में आपको वो घटना मिलेगी जिसको सुन के आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। तो कोशिश करिएगा इस वीडियो में बने रहने की। तो दोस्तों, एंडरसन बोलते हैं कि जो लोग पहाड़ों पर रहे हैं या जंगल में रहे हैं उनको यह बताने की ज़रूरत नहीं है कि जो चांदनी गिरती है, चांदनी रात में चांदनी, चंद्रमा की रोशनी गिरती है पहाड़ों पर, तो उसकी खूबसूरती क्या होती है, जो कि घास पे भी उतनी सुंदरता के साथ पड़ती है और बड़े बड़े पेड़ों के पत्तियों पर भी, जो रहस्यमयी परछाइयां भी छोड़ देती है। ऐसी जगह जहां पे चंद्रमा की रोशनी नहीं जा पाती, वहां या तो कोई छुपा होता है बीस्ट अपने शिकार की तलाश में, कोई रेप्टाइल या कोई डियर छुपने के लिए कि कोई बीस्ट उसको मार ना दे। तो जोवलागिरी के जंगलों में सब कुछ सामान्य चल रहा था, खतरा अपनी जगह था, मर्डर भी हो सकता था किसी का भी, रहस्यमयी शांति थी, लेकिन शांति थी। अब तीन शिकारी जिनके पास दो माचिस थी, अब उन्होंने तय किया कि जंगल में चलते हैं, कुछ मीट का इंतजाम करते हैं। एक वाटर होल था जहां जानवर पानी पीने आते थे, वहां उन्होंने बहुत ही शातिर तरीके से छुपने का इंतजाम बनाया। अब ये शाम ढले से वहां बैठे हुए थे, इनको इंतजार था कोई डियर पानी पीने आएगा और इनका काम हो जाएगा। घंटे बीतते गए और फुल चांदनी रात थी, इतनी रोशनी थी कि ऐसा लग रहा था जैसे दिन हो। तभी पास में एक सदाबहार पेड़ों का एक नया पेड़ था, उसके पास में एक झाड़ी थी, वहां काफी सरसराहट ऐसे आवाज सी आई और कुछ घुर्राने की आवाज भी आ रही थी। अब इन्होंने आपस में सोचा क्या हो सकता है ये, सबका एक ही मत था, जंगली सुअर। अब इन्होंने सोचा रसीला मांस, स्वादिष्ट भोजन और उसके अलावा इतना मांस मिलेगा कि उसको बाजार में बेचा भी जा सकता है। अब शिकारी इंतजार करते रहे कि ये बाहर आएगा, लेकिन जो भी जानवर अंदर था वो बाहर आ ही नहीं रहा था। अब उन तीन शिकारियों में से एक नंबर वन का निशानेबाज था, उसका नाम था मुनियप्पा। उसने डिसाइड किया कि निशाना मार के देखता हूँ झाड़ी में अंदाजे से। इन लोगों के पास में एक मैच लॉक यानी एक देसी बंदूक थी जिसमें बारूद भरा जाता था और उसमें तोप की तरह से पलीता लगाया जाता था, जिसमें आग लगाओ तो वो छर्रे वाली बंदूक, जिसको गांव में मध्य प्रदेश में तो उसको भरतल बंदूक बोलते हैं, ठोक ठोक के भरते हैं और फिर पीछे से माचिस लगाओ और छर्रा जो बंदूक का लोहे का डाल दिया जाता है वो तेज़ी से जाता है, गोली की तरह से मारता है। तो वो मैच लॉक थी, इसने उठाया। मैं वो बंदूक का आपको आइडिया देने के लिए साइड में फ़ोटो लगाने की कोशिश करूंगा। उसने ऐसा अंदाजे पे निशाना लगाया और वो भरतल बंदूक चला दी। एकदम से झाड़ियों से जोर से दहाड़ सुनाई दी और उसके बाद काफ़ी झाड़ियाँ इधर उधर गिरने की आवाज़ आई और वुफ वुफ इस तरह की आवाज़ आई और फिर आवाज़ बंद हो गई। अब ये तीनों गांव की तरफ भागे, बोले ये सुअर नहीं था भाई, टाइगर था। अंदाज़ा लगाया, देखा नहीं इन्होंने और भागे गांव की तरफ। अब पूरी रात ये जाग जाग के इंतजार करते रहे कि वो क्या था भाई, सुबह जाके देखना है इन्होंने क्या कर डाला है। एक्चुअली इन्होंने बीज बो दिया था एक सर्वनाश का, जो शांत इलाके में जहां जन जंगल की सुंदरता थी, इनकी बेवकूफ़ी की वजह से बहुत बड़ी आफत आने वाली थी इस हरकत की वजह से। सुबह वहां पहुंचे तो देखा एक मेल टाइगर जो अपने पूरी जवानी के दिनों पे था, मरा हुआ पड़ा था। अब वो जो उनकी देसी बंदूक थी उसका जो तुक्के पे मारा गया निशाना था, सीधे टाइगर के हार्ट में लगा था और वो वहीं मर गया था। अब मुनियप्पा और उसके दोस्त गांव में हीरो बन गए थे क्योंकि उन्होंने देसी बंदूक से टाइगर मार दिया था। लेकिन इनको पता नहीं था कि समय था जो इनको विलन बनाने वाला था। शाम होते होते पूरे गांव को पता चल गया कि मुनियप्पा और उनके दोस्तों ने क्या गुनाह कर दिया है। एक गुर्राती हुई टाइग्रेस जंगल से दहाड़ रही थी, कभी गांव के पास आ रही थी क्योंकि वो अपने साथी को ढूंढ रही थी। मेटिंग सीजन चल रहा था और इस टाइग्रेस को अपना जवान साथी एक दिन पहले ही मिला था और जिसको छीन लिया था मुनियप्पा और उसके दोस्तों ने। टाइग्रेस बहुत गुस्से में थी, बहुत ही गुस्से से दहाड़ रही थी और वो समझ गई थी कि इंसान ने उससे उसका साथी छीन लिया है। रातें बीतती गईं, करीब एक हफ्ता हो गया और टाइग्रेस इसी तरह से दहाड़ती रही। दिन में घने जंगल से दहाड़ती थी, रात को गांव के पास आके दहाड़ती थी। एक यंग शिकारी जैक लियोनार्ड, जो कि ट्रॉफी हंटर था, उसको जब मालूम चला कि ऐसे ऐसे शेरनी गुर्रा रही है, दहाड़ रही है, तो वो ट्रॉफी हंटिंग के लिए आया क्योंकि उसको एक लेटर भेजा गया था आठवें दिन। जब वो आया और उसने पूरी सिचुएशन की जानकारी ली, उसको बताया गया कि टाइगर हर जगह घूम रहा है, उसके पग मार्क हर जगह मिल रहे हैं और जो फॉरेस्ट बंगलो है उसके पाथवे पर भी उसके पग मार्क मिलते हैं।
अब शाम के पाँच बजे एक बाम्बी, जो दीमक की बाम्बी होती है जो काफ़ी ऊंची से हो जाती है, उसके पीछे छुप के खड़ा हो गया उस पाथवे के किनारे जहां पे टाइग्रेस के पगमार्क मिलते थे। पाँच बजे वो खड़ा हुआ, करीब सवा छह बजे अंधेरा हो रहा था, तभी पत्तों के खड़खड़ाने की आवाज आई। दूर पहाड़ी से एक पत्थर लुढ़कता हुआ आया और पत्थर लुढ़कता है पहाड़ियों से, जब कोई बंदर, टाइगर, डियर वगैरह चलते हैं, उनका पैर लग जाता है तो पत्थर नीचे को रोल कर जाता है। लियोनार्ड ने अपनी आंखें बिल्कुल चौकस कर ली कि अब टाइगर आने वाला है, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ। फिर उसने देखा तेजी से चलती हुई कोई चीज आ रही है और जब उसने पहचाना तो वो थी टाइग्रेस। उसने बंदूक को अपने लेफ्ट कंधे पे किया और जितना वो झुक के बाहर आ सकता था दीमक की बाम्बी से उतना आया और उसने टाइग्रेस के सीने को निशाना बनाकर गोली चला दी। वैसे एकदम सटीक निशाना लगता अगर ये थोड़ा सा राइट हैंड साइड पे होता तो, लेकिन उसकी गोली उसके कंधे में धंस गई। टाइग्रेस जोर से चिल्लाई और घने जंगल में भाग गई। अब लियोनार्ड ने सुबह तक का इंतजार किया। उसके बाद वो जो ब्लड ट्रेल थे उसको ढूंढने निकला। बहुत सारा खून फैला हुआ था, वो ढूंढने निकला, लेकिन बड़ा ही झाड़ीदार, कटीले झाड़ीदार वाला रास्ता था, पहाड़ भी थे, पहाड़ी नाला भी था, उसको चलने में बहुत दिक्कत हो रही थी और उस ब्लड ट्रेल को वो फॉलो नहीं कर पाया। महीनों बीतते गए और अब दृश्य चेंज हो गया। दृश्य आ गया एक दूसरे गांव में जिसका नाम था सोलेकुंटा। ये गांव घने जंगल में था और जो करीब सात माइल्स दूर था जोवलागिरी से। वहां पे एक मंदिर भी था जहां तीर्थयात्री आया करते थे समय समय पर। अब तीन लोग थे, एक हस्बैंड वाइफ और उनका सोलह साल का बच्चा। इन्होंने मंदिर में दर्शन कर लिए थे, अब वहां से वापस लौट रहे थे। रास्ते में एक इमली का पेड़ आया, यहाँ ये थोड़ा रुक गए। करीब एक चौथाई मील दूर था मंदिर से। बच्चे का मन कर गया आध पकी इमलियां खाई जाएं। वह इमलियां बीनने चला गया। तभी इनको एक हल्की सी गुर्राहट सुनाई दी और बहुत ही तेज कष्टदायी चीख सुनाई दी। उन्होंने पीछे मुड़ के देखा तो एक शेर उनके बच्चे को मुंह में दबा के जा रहा था। उनके देखते देखते ही टाइगर ने छलांग लगाई और एक पहाड़ी नाले को क्रॉस करके उस तरफ चला गया। वो बूढ़े हस्बैंड वाइफ बहुत जोर से चिल्लाए उस लुटेरे की तरफ। वहां से केवल दो ही जवाब आए, वो दो और चीखें थी उनके बेटे की। उसके बाद सब कुछ शांत हो गया और वो लुटेरा उनके बेटे को लेके भाग गया। उसके बाद उस इलाके में मौतें ही मौतें होने लगी और ये मौतें हो रही थी जोलागिरी से लेके गुंडलम तक, जो कि बिल्कुल उत्तर दिशा की तरफ काफी दूर था। अब उस शेरनी ने अपनी जो वारदात का एरिया बना लिया मैसूर के बॉर्डर से लेके 20 मील पश्चिम दिशा की तरफ, करीब टोटल 45 किलोमीटर का एरिया हो गया था, जो कि जाता था डेंका फिलोकोटा तक। ये शेरनी करीब 15 लोगों को अपना शिकार बना चुकी थी, जिसमें तीन लड़कियां थी और उसमें से एक की अभी हाल ही में शादी हुई थी।
तब Kenneth Anderson के पास चिट्ठी आई होसूर के सब कलेक्टर की कि आप यहाँ पे आइए और जनता को इस मैन ईटर से निजात दिलाइए। अब एंडरसन ने जोवलागिरी की तरफ यात्रा शुरू करी। यात्रा शुरू करते ही तकलीफें भी शुरू हो गई। अब इन्होंने सारे घटनाक्रमों को जोड़ना शुरू किया और इससे इनको अंदाजा लगा कि ये टाइगर नहीं है, टाइग्रेस है। और ये वही टाइग्रेस है जिसको कि मुनियप्पा और उसके साथियों ने लूट लिया था उसके साथी के रूप में, उसके साथी को मार दिया था। बाद में रही सही कसर लियोनार्ड ने पूरी कर दी थी, उसको सीने की जगह कंधे में गोली मार दी थी। अब एंडरसन जोलागिरी से सूले कुंटा तक आए पग मार्ग ढूंढने के लिए कि कहीं भी उन्हें उस लुटेरी के पग मार्ग मिल जाए, लेकिन इनका भाग्य उतना साथ नहीं दे रहा था। उस इलाके में कोई भी रिसेंट घटना नहीं हुई थी और जो थोड़े बहुत निशान थे बाद में ऊपर से जानवरों के निकलने से, पालतू जानवरों के निकलने से मिट गए थे। अब ये गुंडलम की तरफ जाने लगे जो कि 23 माइल्स दूर था अफेक्टेड एरिया से। अब इन्होंने डिसाइड किया कि मैं अपना कैंप लगाता हूँ यहाँ पे, और क्योंकि ये पूरा पशु, पालतू पशु वाला इलाका था तो सात चरवाहों को वो टाइग्रेस मार चुकी थी। तीन हट्टे कट्टे बछड़े जो होते हैं, भैंस के बछड़े, वो प्रोवाइड कराए जो सब कलेक्टर थे जो कि एंडरसन के दोस्त थे, उनके लिए एज ए बेट यूज करने के लिए। अब इन्होंने जगह छांटनी शुरू करी जहां पे उनको बांधा जाए और वहां पे टाइग्रेस आके उनको मारे। पहला बच, पहला जो भैंस का बछड़ा नहीं बोलते, शायद उसको पड़ा बोलते, पड़ा। तो पहला भैंस का पड़ा इन्होंने बांधा नदी के किनारे, गुंडलम से करीब एक मील दूर, जो साल के उस समय पे केवल एक ही पानी का सोर्स था उस इलाके में। मतलब चांस था कि पानी पीने तो टाइग्रेस आएगी। एक, उन्होंने एक ऐसी जगह ढूंढी जहां पे एक स्ट्रीम आके मिलती थी, सहायक नदी आके उस नदी में मिलती थी, जिसका नाम था सीगे हल्ला। उसके नीचे वाले इलाके में बोला जाता था कि टाइग्रेस अपनी गश्त लगाती है क्योंकि उसके पैरों के निशान मिलते थे। दूसरा पड़ा, वो भैंस का बच्चा जो था, उन्होंने उस इलाके में बांधा जो कि एनचेट्टी गांव की तरफ एक रास्ता जा रहा था। और तीसरा उन्होंने बांधा एक पानी की जगह थी जहां पे पालतू पशुओं को पानी पिलाने के लिए पानी की व्यवस्था की गई थी। अब उसके बाद इन्होंने जंगल को घूमना शुरू किया और एक्सप्लोर करना शुरू किया। बीच बीच में ये उन जो जहां इन्होंने भैंस के पड़े या बच्चे बांधे थे वहां ये जाते रहते थे। इनको उम्मीद थी कि इनको पगमार्क मिलेंगे और इनके साथ जो इनका साथी था वो था point four zero five Winchester rifle. अगले दिन एंडरसन को टाइग्रेस के पगमार्क मिल गए जो नदी के किनारे की हल्की हल्की रेत थी, वहां टाइग्रेस के पगमार्क मिले। वो रात को वो नीचे उतरी थी और जो वाटर शेड था जहां पशु जानवर, पशु और चरवाहे पानी जहां से लेते थे उस तरफ आई थी और इनके बेड की तरफ भी आई थी, यानी भैंस के बच्चे की तरफ। वो पास तक गई, उसने पड़े को देखा, भैंस के बच्चे को, लेकिन उसको छुआ भी नहीं। उसके बाद वो एनचेट्टी गांव की तरफ चली गई और जब ये आगे ट्रेस कर रहे थे उसके पगमार्क, तो आगे जमीन इतनी हार्ड हो गई थी कि उस पर पगमार्क बन नहीं रहे थे, तो ये वापस लौट आए।
अब तीसरी सुबह भी ये ढूंढते रहे उस टाइग्रेस को। उसके पहले इन्होंने कैंप में गर्म पानी से नहाए और जल्दी जल्दी लंच किया। तभी इनके पास कुछ लोगों का ग्रुप आया जिसमें गांव का मुखिया भी था और उसने बताया कि एनचट्टी गांव से थोड़ी दूरी पर एक आदमी को रात को टाइग्रेस ने मार दिया है। लाइट चली गई, लेकिन हम कंटिन्यू करते हैं, थोड़ी देर में जनरेटर चल जाएगा। तो हुआ क्या था कि एक आदमी था जिसको जो रात को उसका जो जानवर उसने बांधे हुए थे थोड़ी दूरी पर घर से, वो बड़े ही अजीब तरह से चिल्ला रहे थे। तो ये देखने गया था कि क्या है, कौन सा जानवर उनके पास में आया है, और घर में लौटा ही नहीं। फिर उसके बाद जब वो बहुत देर तक नहीं आया तो उसका बेटा और भाई उसको ढूंढने निकले। तो जो उनका पशुओं का बाड़ा था उसके पास में उसका कंबल मिला और उसका थोड़ा बहुत सामान मिला पड़ा हुआ। जब उन्होंने ध्यान से देखा तो टाइग्रेस के पंजों के निशान भी मिले वहां पे, क्योंकि वो जा इस आदमी पे अटैक करने के लिए वो थोड़े पीछे हटी थी। जो टाइगर थोड़ा पीछे हटता है तो उसके नाखून से खरोचने के जमीन पे निशान बन गए थे। अब इन दोनों ने जंगल में जाना ठीक नहीं समझा, ये गांव वापस आ गए, जो छोटा सा उनका गांव था, फिर एनचेट्टी आ गए और वहां से कई लोगों को इकट्ठा करके एंडरसन के पास आए। अब इन्होंने जल्दी जल्दी गर्म पानी से नहाया और जल्दी जल्दी से लंच को निकला और ये चल पड़े एनचेट्टी और उसके बाद उस छोटे से हैमलेट। अब ये उस जगह गए जहाँ पे यह घटना हुई थी, उस जगह को इन्होंने देखा और ये जाना कि वहां पे जब उसने अटैक किया, वो जो आदमी था जिस पर अटैक हुआ था, उस बेचारे को इतना मौका भी नहीं मिला कि वो आवाज़ निकाल पाए मुंह से। अब ये धीरे धीरे उसके पीछे पीछे ट्रैक करने लगे। ट्रैकिंग बड़े ही धीमे धीमे हो रही थी क्योंकि जो रास्ता था बहुत ही पथरीला था और निशान बहुत कम मिल रहे थे। अब इनको घसीटे जाने के निशान तो मिल नहीं रहे थे क्योंकि रास्ता बड़ा ही सूखा सा था, एकदम पथरीला सा था। लेकिन जो कांटेदार झाड़ियां थी उसमें हल्के हल्के जो आदमी के कपड़े रगड़ खाए थे जो कांटों में, वो निशान मिल रहे थे। अब, अब अगर ये इतना संगीन मामला नहीं होता तो एंडरसन यहाँ बताते कि टाइग्रेस की चाल को देखो कि वो जब जा रही थी तो कांटों से बचने के लिए उसने कैसे कैसे रास्ता, कभी ऐसे फिर कभी इधर उतर गई थी कि कांटे ना लगे, इतना वो ध्यान रख रही थी कांटों का। अब करीब 300 गज की दूरी पर एक झाड़ी के पास में एक अंजीर के पेड़ के नीचे उसने अपना बोझ उतारा था, यानी कि उस आदमी को नीचे रखा था और उसको खाने की तैयारी कर रही थी। तभी उसको कुछ डिस्टर्बेंस हुआ, कुछ खतरे का एहसास हुआ और उसने फिर उस इंसान को उठाया और आगे चल पड़ी। अब एक पहाड़ी नाला था साउथ की तरफ है जो करीब 30 मील दूर जाके कावेरी नदी में मिल जाता था, उस नाले की तरफ वो चल पड़ी। अब यहाँ से ट्रैकिंग थोड़ी आसान हो गई। इसके पहले जो टाइग्रेस ने शिकार को पकड़ा था, उस इंसान को पकड़ा था, गर्दन से पकड़ा था, तो जहां से घाव था वहीं से पकड़ा था तो खून नहीं गिर रहा था। अब उसने अपना पकड़ने का अंदाज चेंज कर लिया और उसकी पीठ से पकड़ लिया, तो उसके गले से खून गिर रहा था, तो खून के निशान ट्रेस हो रहे थे। थोड़ा आगे जाने पर उस आदमी के कपड़े एक कांटेदार झाड़ी पर टंगे हुए मिल गए।
मतलब वो निकली होगी, कपड़े फंसे होंगे, उसने खींचा तो कपड़े उसी पे अटक के रह गए। अब ये नाले के पास पहुंच गए और वहां पे टाइग्रेस के बिल्कुल छपे हुए पैर थे, एकदम मिट्टी में या रेत में उसके पैरों के निशान थे। वहां ड्रैग मार्क भी थे खींचने के, क्योंकि जब उस आदमी को पीठ से पकड़ के लेके जा रही थी उसका एक पैर जमीन में टच कर रहा था, उससे घिसटने के निशान बन रहे थे। अब इनको साथ में किसी ट्रैकर की जरूरत नहीं थी, क्योंकि ट्रैकर साथ में ले जाने से डिस्टर्बेंस होता। तो जैसे जिम कॉर्बेट अकेले चलना पसंद करते थे, इन्होंने भी अकेले ही चलना पसंद किया। लेकिन हालांकि अकेले जाने में बहुत बड़ी मुश्किल में फंस गए थे, आगे आपको आएगा। और उसके बाद तो फिर इन्होंने साथ में लोगों को लिया क्योंकि डर गए थे बहुत ज़्यादा। अब ये घिसट घिसट के, झुक झुक के अकेले आगे बढ़ने लगे। अब ये धीरे धीरे आगे बढ़ रहे थे और पूरा आंखों से स्कैन करते जा रहे थे कहीं टाइग्रेस तो नहीं बैठी, क्या इलाका है। बहुत धीमे धीमे, बहुत ही सावधानी पूर्वक ये चल रहे थे। इनको पूरी उम्मीद थी कि टाइग्रेस कहीं बैठ के छुपी होगी और जो उसको इंतजार कर रही है कि कोई पीछा करते हुए आए और उसको भी अपना शिकार बनाए। अब ये जगह अपनी चेंज करते रहे धीरे धीरे, तो एक चट्टान दिखी जो कि नाले की तरफ झुकी थी, जो नाले का बेंड था। अब ये उस चट्टान के पीछे छुप के जितना झांक सकते थे उतना झांक के देखने लगे। अब बड़े ध्यान से देखने पे इनको कुछ काले काला सा दूर पड़ा हुआ नजर आया उस चट्टान के दूसरी तरफ, चट्टान के काफी दूर, और यही थी उस दुर्भाग्यशाली इंसान की बॉडी। टाइग्रेस काफी मात्रा में खा चुकी थी उसे, करीब करीब आधा खा चुकी थी। उसका एक पैर पूरा खा लिया था, उसका एक हाथ पूरा खा लिया था। अब इन्होंने बड़े ध्यान से देखा कि कहीं आसपास है तो नहीं वो टाइग्रेस। अब ये अपने आदमियों के पास लौट आए जो पीछे इनके साथ जो पीछा कर रहे थे। फिर उन्हें उन्होंने बोला, भाई कुछ ऐसा सामान का इंतजाम करो जहां मैं छुप के बैठ सकूं, क्योंकि उनको पूरी उम्मीद थी कि टाइग्रेस अभी बचा हुआ खाना खाने फिर आएगी। अब आसपास में ऐसा कोई पेड़ नहीं था जहां पे मचान बनाया जाए या जिस पर सेफली बैठा जा सके। अब वहां पे बैठने की केवल दो ही संभावनाएं थी। अब एक तो है कि जहां वो बॉडी पड़ी थी उसके दूसरी तरफ बैठा जाए, थोड़ा छुप के, जहां से वो बॉडी साफ साफ दिखे। और दूसरी एक चट्टान थी जो बाहर को झुकी हुई थी नाले में, उस पर बैठा जाए। एक लेज सी बन रही थी, एक मतलब ऐसा कगार सी निकली हुई थी, उस पर बैठा जाए। तो उन्होंने डिसाइड किया कि मैं लेज पे बैठूंगा। वहां से नाला भी पूरा दिख रहा था, इस साइड भी उस साइड दोनों तरफ दिख रहा था, और अटैक भी हर तरफ से नहीं हो सकता था, एक ही तरफ से हो सकता था, वो ऊपर की तरफ से। अब नाले से काफी दूर इनके आदमियों ने लकड़ी की छाल वगैरह निकालनी शुरू करी जहां से टाइग्रेस सुन ना पाए। अब आदमियों ने बड़े समझदारी से उन्हीं कांटेदार पेड़ों के टुकड़े काट के लाए, जैसी उस लेज के आसपास की जो नेचुरल ग्रोथ थी वो लेके आए, ताकि वो अजीब सा ना लगे। अब उसके चारों तरफ उन्होंने ऐसा कवर बना दिया कि नाले से अगर कोई जान, जानवर आ रहा है तो ये एंडरसन नजर नहीं आएंगे, वो कांटेदार झाड़ियां ही दिखेगी। अब ये अपने साथ कंबल, टॉर्च, पानी की बोतल लेके आए थे। हालांकि उसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ने वाली थी। इनको पूरी उम्मीद थी कि चंद्रमा जल्दी निकल आएगा। तो दोपहर के तीन बजे अब उस जगह पर बैठ गए। आदमियों को इन्होंने गांव भेज दिया और बोल दिया सुबह सुबह आ जाना, थर्मस फ्लास्क में चाय लेके आना और सैंडविच लेके आना। अब तीन बजे अच्छी खासी गर्मी होती है तो पूरा सूरज इनके ऊपर पड़ रहा था और ये पसीने में नहा गए थे। नाले के दोनों तरफ ये देख पा रहे थे और जो क्योंकि अच्छी खासी गर्मी थी तो हल्की हल्की गर्मी निकल रही थी ज़मीन से भी, लेकिन पूरा इनको दिख रहा था, किसी तरह की कोई डिस्टर्बेंस अभी तक नहीं हुई थी। अच्छा, कोई भी गिद्ध वगैरह आसपास नहीं आ रहे थे क्योंकि टाइग्रेस ने जो बॉडी छिपाई थी वो आसमान से नजर नहीं आ रही थी चट्टान की वजह से। करीब पाँच बजे एक कौए की निगाह इस बॉडी पे पड़ गई और उसने काँव काँव करके अपने साथी को भी बुला लिया। कौआ देख रहा था, काँव काँव कर रहा था, लेकिन हिम्मत नहीं जुटा पा रहा था उस बॉडी को टच करने की, क्योंकि उसमें से उसको आदमी की गंध आ रही थी और वो आदमी को खाने का हैबिचुअल नहीं था। समय बीतता गया और सूरज एक गेंद की तरह से पहाड़ी के पीछे छुपने लगा। अब कौए उड़ के थोड़ी दूर वाले पेड़ में बैठ गए सुबह के इंतजार में कि क्या पता कल सुबह उनकी इतनी हिम्मत हो जाए कि वो आदमी की गंध के बाद भी उस मांस को खा सके। तभी जंगली मुर्गे की आवाज़ ने पूरे जंगल को गूंजा दिया। एक तरह से वो दिन को फेयरवेल कर रहे थे, रात का welcome कर रहे थे। अब पहाड़ी नाले के नीचे से मोर की जोर से आवाज़ आई। अब ये इन्होंने इस आवाज़ का बड़ा स्वागत किया क्योंकि जानते थे कि जंगल में सबसे बढ़िया वॉचमैन मोर होता है। सबसे पहले अलार्म कॉल मोर ही देता है और ये समझ गए कि टाइग्रेस आ रही है और मोर ने मुझे बता दिया है। अब ये इंतजार कर रहे थे कि टाइग्रेस आएगी आएगी। थोड़ी देर में मोर भी उड़ गया, लेकिन टाइग्रेस आ नहीं रही थी। अब ये घबराने लगे थे। चंद्रमा में निकल आया था, उसकी चांदनी से पूरी चांदनी रात बिल्कुल आ, सिल्वर कलर की लाइट पूरे में फैल गई थी ट्यूबलाइट की तरह से, और ये अब दूर दूर तक देख पा रहे थे। अब दिन वाली सारी चिड़िया चली गई थी, अब रात वाली चिड़ियों की आवाज़ आ रही थी। अब नाइट जार, उसकी जो साउंड होती है चक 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 करके होती है, हमारे जंगली रिजॉर्ट में बहुत बोलता है। मैंने उसके बारे में बताया कि उसकी आंख एकदम लाल, खून जैसे लाल रंग की चमकती है। कई बार अगर आप गाड़ी की रोशनी या टॉर्च की रोशनी में देखोगे लगता है लेपर्ड बैठा है, लेकिन एक ही आंख चमकती है, दो नहीं चमकती, क्योंकि दोनों साइड आंख होती है, तो जिस साइड में वो गर्दन घुमाता है एक आंख हमें दिखती है। मैं उसकी फोटो साइड में लगाऊंगा। बहुत ही छोटा सा वो होता है, लेकिन आंख बड़ी खतरनाक होती है। आवाज़ भी अलग ही गूंजती है जंगल में। जंगली रिजॉर्ट में तो रेगुलर हम सुनते रहते हैं, चक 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 ऐसी आवाज़ आती है। तो ये आवाज़ सुन रहे थे एंडरसन, चक चक चक। ये जनरली नाइट जार नदी के किनारे छोटे छोटे जो इंसेक्ट होते हैं उनको पकड़ते हैं। ये हमेशा नदी के किनारे ही बैठा मिलेगा। अब नाइट जार भी उड़ के कहीं चला गया दूसरी जगह और एकदम सन्नाटा पसर गया। अब एक झींगुर की आवाज भी नहीं आ रही थी। अब जो आदमी की बॉडी पड़ी थी उसका एक हाथ ऐसे ऊपर को था, इनको लग रहा था वो कह रहा है कि बदला लो, मेरा बदला लो।
ये बोले सौभाग्य से उसका मुंह दूसरी तरफ घुमा हुआ था, उसका चेहरा नजर नहीं आ रहा था, वरना उसके जो पीड़ित, उसके जो भाव थे चेहरे के, वो मुझे नजर आते और मैं परेशान होता, जो कि मैंने दिन के टाइम पे देख लिए थे। करीब आधा मील दूर से इनको सांभर के कॉल करने की आवाज़ सुनाई दी। उसके बाद चीतल स्पॉटेड डियर की भी कॉल की आवाज़ सुनाई दी। अब एंडरसन बोलते हैं कि ब्रेन फीवर बर्ड की आवाज़ गूंज रही थी, जो चिल्ला रही थी, ब्रेन फीवर, ब्रेन फीवर। हालांकि ये बर्ड मैंने नाम पहली बार सुना है, मुझे इसके बारे में बिल्कुल आइडिया नहीं है। अब इन्होंने गहरी सांस ली क्योंकि अब समझ गए थे कि एक्शन का टाइम आ गया है। अब ये बोले जितने जानवर हैं, सांबर, चीतल, नाइट जार, इन सब ने मुझे धीरे धीरे अलर्ट कर दिया था। अब मैं समझ गया था कि टाइग्रेस इसी तरफ आ रही है। अब कॉल की आवाज़ आनी बंद हो गई थी, इसका मतलब ये समझ गया कि जहां डियर खड़ा है, सांबर या चीतल, उस जगह को टाइग्रेस क्रॉस कर चुकी है, इसलिए कॉल अब वो नहीं कर रहे हैं। अब इन्होंने आंखों को बहुत तेज ऐसा कर लिया क्योंकि 20 फीट की दूरी पे जहां से बेंड था नाले में, इनको उम्मीद थी कभी भी मैन ईटर टाइग्रेस दिख सकती है। अब आधा घंटा बीत गया, 45 मिनट बीत गया, टाइग्रेस नहीं आई। चांदनी रात में इनको अपनी घड़ी दिख रही थी। तो इन्होंने कहा क्या चक्कर है, ये आ क्यों नहीं रही, इतना टाइम तो उसको लगना नहीं चाहिए। अब इनको एक अनजाने डर का एहसास होने लगा। अब इनकी सिक्स सेंस बोलने लगी कि इनके ऊपर खतरा है। और बोले जब मैं अफ्रीका में था, बर्मा में था या इंडिया के दूसरे जंगलों में था, कई बार मेरी सिक्स सेंस ने मुझे संकेत दिए थे। अब ये समझ चुके थे कि इन्होंने बहुत सारी सावधानी बरती थी, लेकिन उसके बावजूद टाइग्रेस इनको देख लिया था और वो कहीं से इनके ऊपर घात लगा के बैठी थी और छलांग मार के इनके ऊपर कूदने ही वाली थी। अब ये बोले कि ऐसी परिस्थिति में दिमाग बहुत तेजी से काम करता है। हालांकि डर बहुत लग रहा था, डर तो इतना लग रहा था कि जो पसीने की बूंदें टिप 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 करके आ रही थी तो वो एक एक उसको काउंट कर सकते थे, इतना डरे हुए थे। अब ये समझ गए थे कि टाइग्रेस नाले में नहीं है, ना ही इनके नीचे है जिस लेज पे बैठे हैं, क्योंकि अगर ऐसा होती तो ये बहुत पहले उसको देख लेते। अब ये सोच रहे थे या तो वो पहाड़ी नाले के दूसरी तरफ है जहां से वो मुझे वन टू वन देख रही है, और या फिर वो मेरे ऊपर है जहां से चट्टान निकली हुई है। तभी इनके दिमाग में आया कि जो ये 4 फीट की दीवार है इसके लेज के पीछे वाली, इसके ये उस पार नहीं देख पा रहे हैं जब तक ये अपने घुटनों पे थोड़ा सा उठ के खड़े ना हो। लेकिन जब वो घुटने पे खड़े होंगे तो बिल्कुल स्थिर शॉट मारना बड़ा मुश्किल होगा। ऐसी कंडीशन में पूरी तरह से निगाह में आ जाएंगे, या तो 4 फुट वाली दीवार रॉक के पीछे या जो पहाड़ी नाला है उसके उस तरफ जो भी बैठा होगा वो बिल्कुल क्लियरली देख लेगा, क्योंकि अभी तो जो, जो इनके आदमियों ने झाड़ियां लगाई थी उसके अंदर छुपे हुए थे, वो इनके ऊपर और पीछे ही हो सकती थी। अब ये सारा कुछ सोच ही रहे थे क्या करना है, तभी हल्का सा मिट्टी का कण ऊपर से नीचे गिरा। अब ये समझ गए टाइग्रेस इनके पास में ही है, उसके पैरों से मिट्टी का कण गिरा है इनके ऊपर और वो इनके ऊपर कूदने ही वाली है। अब ये बिजली की तेजी से अपने बिल्कुल सोए हुए पैरों को इन्होंने जगाया, घुटने पे खड़े हुए, साथ में बंदूक घुमाई। उसी वक्त हाथ से इन्होंने उसका जो सेफ्टी लॉक था उसको खोला, बंदूक की नाल इनके चेहरे से ऐसे मैच कर रही थी। अब जब इन्होंने अपने आप को ऊपर उठाया तो इनकी बंदूक की नाल और इनकी आंखें एक सीध में थी। अब इन्होंने देखा तो टाइग्रेस है वहां पे, इनसे केवल 8 फीट की दूरी पर टाइग्रेस है, अपनी पेट पे बैठी है और यूं सिकोड़ के इनके ऊपर कूदने की पूरी तैयारी में है। अब सब कुछ बिजली की तेजी से हुआ। जैसे ही इन दोनों की आंखें मिली वो जोर से दहाड़ी और कूदी। इधर उन्होंने अपने बंदूक का ट्रिगर दबाया। ये सब कुछ साथ साथ में ही हुआ। अब बोलो बंदूक की जो दहाड़ थी, बंदूक का जो धमाका था, मेरे कान से थोड़ी दूर पे ही हुआ था, क्योंकि बंदूक ऐसे लगी हुई थी और उसकी जो दहाड़ थी, दोनों मिल गए, एक धमाका एक दहाड़। बोले इतनी जोर की आवाज हुई कि बोले आज भी मेरे सपनों में दहाड़ आती है और मैं नींद से उठ जाता हूँ और कांपने लगता हूँ। अब वो जो जानवर था, वो जो टाइग्रेस थी, उसने जो लेज थी जिसमें बैठे थे उसका एग्जैक्ट अंदाजा नहीं लगा पाई थी। और जब वो कूदी दहाड़ मार के, उसी वक्त जो बंदूक का धमाका हुआ उससे उसका कंसंट्रेशन भंग हो गया। वो जो निशाना इनके ऊपर लगा के इन पे अटैक करने आ रही थी, अब हवा में ही उसका माइंड चेंज हो गया, डिस्ट्रैक्ट हो गई। अब वो अटैक से भागने की तरफ उसका दिमाग हो गया। तो इनके ऊपर ना गिर के इनके ऊपर से निकली और इनकी बंदूक पे उसका पैर लगा। क्या आप कल्पना कर रहे हो सीन का? आपके ऊपर से टाइग्रेस कूद रही हो, बिल्कुल दहाड़ के बिल्कुल बगल में, और आप जो बंदूक से निशाना मार रहे हो उसका पैर आपका टक, बंदूक की नाल पे उसका पैर टकरा है। अब उसका पैर लगने से इनके हाथ से बंदूक छूट गई, धीरे धीरे फिसलते हुए रेत में जाके टिक गई नीचे। टाइग्रेस कूद के उस तरफ गिरी। अब जो बंदूक गिरी, वो जो डेड बॉडी पड़ी थी आदमी, उसके पास में जाके गिरी। टाइग्रेस दो बार दहाड़ते हुए उस पार चली गई थी। अब ये बोल रहे हैं कि अगर मैं बंदूक नहीं उठाऊं तो अगर टाइग्रेस दोबारा आ गई, जिसके की पूरी संभावना है, तो मैं क्या करूंगा, मैं तो निहत्ता हूं, और बंदूक उठाने जाता हूं तो क्या पता नीचे ही टाइग्रेस बैठी हो। अब इन्होंने कहा भाई कि बंदूक उठाने में ही समझदारी है, क्योंकि वो आएगी जरूर। तो ये धीरे धीरे स्लिप करके नीचे गए, बंदूक उठा के धीरे धीरे सड़क के ऊपर आए। हर वक्त इनको लग रहा था कि अभी जोर से दहाड़ सुनाई देगी, टाइग्रेस आएगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। ये वापस अपनी पोजीशन पे बंदूक लेके बैठ गए। अब इन्होंने धीरे धीरे बंदूक को चेक किया तो बंदूक में कोई नुकसान नहीं हुआ था, क्योंकि वो धीरे धीरे गिरी थी और रेत के ऊपर गिरी थी। अब ये सोचने लगे कि मैंने टाइग्रेस को गोली मारी है कि नहीं मारी, एकदम बगल में थी, उसको गोली तो जरूर लगनी चाहिए, और क्या मैंने डर के मारे मिस कर दिया। अब इनको दो फीट की दूरी पर उसी लेज पे एक काला सफेद कुछ पड़ा हुआ दिखा। ध्यान से देखा तो शेरनी का कान था, मतलब इनकी गोली से शेरनी का कान कट के अलग हो गया था। वो उसको छुआ उन्होंने तो गर्म था अभी भी, और बहुत ज़्यादा खून नहीं निकल रहा था, बहुत ही हल्का सा खून उससे निकल रहा था। अब इन्होंने कहा कि देखो पॉइंट ब्लैंक रेंज से मैं उसको गोली नहीं मार पाया, मतलब पॉइंट ब्लैंक उसको बोलते हैं बिल्कुल नज़दीक, बिल्कुल सटा के गोली मारना। अब बोले मैंने उसको ढंग से घायल भी नहीं किया है, कान उसका कट के अलग हुआ, उससे शेरनी को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कुछ दिन में उसका दर्द ठीक हो जाएगा और बिना कान के भी उसका काम चल जाएगा। लेकिन अब वो इतनी अलर्ट हो जाएगी कि अब पहली बात तो वो शिकार पे लौटेगी नहीं। जब वो शिकार मारेगी, खाएगी, छोड़ देगी, दोबारा भूख लगेगी, दूसरा शिकार मारेगी, क्योंकि उसको पता है पहले शिकार पे लौटने पे उसको खतरा है। अब वो बहुत ज़्यादा अलर्ट हो जाएगी। इस बात की भी संभावना है कि वो इलाका छोड़ के किसी दूसरे अलग इलाके में चली जाए जहां के लोगों को नहीं पता कि यहाँ मैन ईटर है, ताकि उसका हमला करना आसान हो जाएगा। अभी अपने आप को कोस रहे थे कि मैंने मुश्किलें बढ़ा दी हैं इस इलाके के लोगों की, अब ये ज़्यादा खतरनाक मैन ईटर है, एक की जगह दो आदमी मारेगी, क्योंकि आधा खाएगी छोड़ेगी दूसरा मारेगी, और खतरा बहुत ज़्यादा बढ़ गया और बदला लेने की चाहत भी बढ़ गई है इसकी। सुबह इनके आदमी आ गए चाय और सैंडविच लेके। उन्होंने देखा कि ये बड़े ही हताश हैं, इनके चेहरे पे हताशा झलक रही है। अब इन्होंने चाय पी जो कि काफ़ी देर से भूखे थे, सैंडविच खाए और दो पाइप फुल बढ़िया तंबाकू से भर के लगाए। जिम कॉर्बेट सुट्टा मारते थे यानी सिगरेट पीते थे, एंडरसन पाइप पीते थे, तंबाकू वाला पाइप। तंबाकू इन्होंने पिया, इनकी चेतना जागी, इन्होंने सोचा कि भाई चलो जो हुआ सो हुआ, इससे भी बहुत ज़्यादा बुरा हो सकता था। इनकी जान बच गई, जरा से एक, एक सेकंड के फासले से इनकी जान भी जा सकती थी। अगर इनकी सिक्स सेंस ने काम नहीं किया होता तो पक्का ये उस बॉडी के साथ में ये भी लेटे हुए होते, आधा खाया हुआ इनका शरीर होता। तो दोस्तों तेरह पेज हो गए, बीस पेज की कहानी है। इस पार्ट को मैं यहीं एंड कर रहा हूँ। जैसे मैंने प्रॉमिस किया था कि वो घटनाक्रम जिसमें कि हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं जब तक नहीं आएगा, ये स्टोरी का फर्स्ट पार्ट में एंड नहीं करूंगा, वो सीन आ गया। तो बाकी का पार्ट इस स्टोरी का the Jowlagiri Man Eater का नेक्स्ट पार्ट में। तो अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ऑल the best, Vande Mataram.